Hello guys, welcome back to TriDev Investment Lab. चलो देख लेते हैं मार्केट कहाँ पे कल मोमेंटम करेगा, कहाँ पे ट्रेड लेंगे, बेरिश में ट्रेड लेंगे या, या बुलिश में ट्रेड लेंगे, कहाँ पे क्या हो सकता है, मैं आपको डिटेल्स में analysis करके बताऊंगा। और देखना मैं पूरे डिटेल्स में बताऊंगा और उसके बाद कल मार्केट में भी देखना क्या उसके अनुसार होता है या नहीं। चलो तो देखो कि Nifty में देखो कि यहाँ पे लगातार आप देखो कि एक दो तीन चार पाँच छः सात वीक से आप देखो कि यहाँ पे यहाँ पे पूरा बुलिश है, ठीक है, कहीं पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं आया है, सेवन वीक से प्रॉफिट बुकिंग नहीं आया है। अभी देखो कि एक मार्केट वहाँ पे थोड़ा सा एकदम डोजी साइड, डोजी टाइप का कैंडल बनाया है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हो सकता है कि थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आए, तो प्रॉफिट बुकिंग कितना तक आएगा इंट्राडे के लिए, कहाँ पे हम कर सकते हैं, क्योंकि मेनली हम लोग इंट्राडे पे फोकस करते हैं, ठीक है। तो वीकली में आपको तो दिख रहा है छोटा सा निगेटिव कैंडल दिख रहा है। तो अब वन डे का चार्ट में देखते हैं कि वन डे का चार्ट में कैसा दिख रहा है, क्योंकि थोड़ा big frame, big time frame पे करने पे थोड़ा ज़्यादा अच्छा analysis होता है। तो आप देखो कि वन डे कैंडल में भी एक डोजी टाइप का कैंडल बनाया है, ठीक है। तो यहाँ से हो सकता है कि थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आए, ठीक है, ऐसा नहीं कि पूरा नीचे गिर जाएगा, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आए, इधर आए, उसके बाद ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो चलो अब वन वीक में देख लिए हम लोग कि डोजी टाइप का नेगेटिव कैंडल बनाया है, वन डे में भी देखे कि नेगेटिव बनाया है। अब इंट्राडे में हम लोग देखते हैं तो क्या हम लोग कर सकते हैं इंट्राडे के लिए, आ, क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो इंट्राडे के लिए गाइस मैं फिफ्टीन मिनट का चार्ट लगा लेता हूँ और उसका मैं आपको analysis देता हूँ इंट्राडे का क्लिक का क्या कर सकते हैं। तो इंट्राडे में आप देखोगे कि आज का मार्केट पूरी तरह से साइडवेज ही रहा है, थोड़ा सा निगेटिव ही बोल सकते हैं, क्योंकि आप देखो कि आ, जैसे ही मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, ठीक है, यहाँ पे ओपन हुआ, थोड़ा सा ऊपर गया, उसके बाद साइडवेज ही रहा, साइडवेज टू निगेटिव हम लोग बोल सकते हैं। तो कल का मार्केट कहाँ पे ओपन होगा तो क्या कर सकते हैं आपको मैं बताता हूँ। अगर अगर मार्केट अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, फ्लैट ओपन होता है, थोड़ा देर वेट कर सकता है, वेट करें तो आपके लिए ज़्यादा टारगेट नहीं बन रहा है गाइस, एक टारगेट यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, आप आ, बोल सकते हो आ, एक टारगेट यहाँ पे यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, और एक टारगेट इसको इस पे थोड़ा इसके ऊपर जब इस आ, आ, मार्केट कंसोलिडेट करता है, थोड़ा वेट करता है, तो एक टारगेट यहाँ तक के लिए बना सकते हैं, इससे ज़्यादा टारगेट ऊपर ऊपर के लिए आपको नहीं बनेगा अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है। अगर फ्लैट ओपन होके नीचे आना स्टार्ट होता है गाइज, नीचे आना स्टार्ट होता है गाइज, तो आपके लिए एक टारगेट ये बनेगा, ये वाला बनेगा, और दूसरा टारगेट आपके लिए बन सकता है यहाँ तक के लिए बन सकता है, ठीक है, ट्वेंटी वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, और एक यहाँ तक के लिए बन सकता है twenty one thousand three fifty के लिए टारगेट आप बना सकता है, बना सकते हैं। अगर मार्केट मान लो कि गैप अप ओपन हुआ, अगर इसके ऊपर ओपन होता है गाइज, इसके ऊपर ओपन होता है, थोड़ा वेट करता है तो ऊपर निकल सकता है, ठीक है।
अगर अब अगर आपके लिए अगर फ्लैट खुले या तो गैप डाउन खुले तो आपके लिए मैं बता दिया फ्लैट खुले। अगर मान लो कि इधर गैप डाउन इतना इतना बड़ा गैप डाउन खुलता है, ठीक है, तो आप ऐसा नहीं कि आप बेरिश के लिए ट्रेड बना सकते हो, क्योंकि इधर भी पूरा ए वाला जो जो भी है ये आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा। तो आप टारगेट बना सकते हैं उन्नीस उन्नीस हज़ार फोर हंड्रेड के लिए, twenty one thousand four hundred के लिए टारगेट आप यहाँ तक के लिए बना सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मार्केट मान लो कि खुलता है तो ये जो है ये आपके लिए रेसिस्टेंस का काम करेगा। अगर ये मान लो कि इसके ऊपर मैं प्राइस एक्शन में बता रहा हूँ, अगर इसके ऊपर खुलता है, ठीक है, तो आपके लिए ए वाला रेसिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है, twenty one thousand four fifty five hundred के करीब में रेसिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। तो मार्केट का आपको बता दिया मैं फिफ्टीन में कहाँ पे गैप डाउन हो या तो फ्लैट खुले या गैप अप खुले तो कहाँ तक टारगेट आप बना सकते हो। अगर मान लो कि गैप गैप अप खुलता है, थोड़ा सा नीचे आना आता है, तो आप टारगेट यहाँ तक के लिए बना सकते हैं, इससे ज़्यादा ज़्यादा आपके लिए टारगेट नहीं बनेगा, क्योंकि ये सारे फिर से ये आपके लिए ये सारे आपको सपोर्ट के लिए काम करेगा, ठीक है। तो चलो अब bank Nifty देख लेते हैं, bank Nifty हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। हो सकता है कि कल थोड़ा वोलेटाइल रहे, थोड़ा ऊपर जाए फिर नीचे आए, इतना ही में ट्रेड करे, ठीक है। तो चलो bank Nifty देख लेते हैं, bank Nifty में हम लोग क्या कर सकते हैं। तो bank Nifty में भी हम लोग थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं, वन वीक वन वीक का कैंडल देखते हैं, वन वीक में क्या है। तो वन वीक में आप देखोगे कि वन वीक में ये भी थोड़ा सा मतलब इनसाइड ही कैंडल बना है, जो कि देखो कि bank Nifty में one one two three week से आप देखो कि इसमें आपको एक मोमेंटम हो, अच्छा खासा मोमेंटम हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे भी थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, लेकिन कैसे आ सकता है, कहाँ पे आ सकता है, वो हम लोग देखेंगे फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे, हम लोग कहाँ पे ट्रेड करेंगे। क्योंकि हम लोग तो बेसिकली हम लोग ऐसा नहीं है कि पोजीशन होल्ड करके ले जाओगे, हो सकता है पोजीशन होल्ड करके ले जाओगे आपको नुकसान हो जाएगा। हम लोग मेनली इंट्राडे करते हैं, ठीक है। तो वन डे में भी देख लेते हैं कि वन डे में क्या सेंटीमेंट बन रहा है। तो वन डे में इसका टाइम फ्रेम में देखते हैं। वन डे में आप देखो कि एक अच्छा खासा बेरिश कैंडल बनाया है, जो कि ऊपर वाला कैंडल जो जो कैंडल एक बुलिश बनाया था उसके थोड़ा सा मतलब बिक्स के तो थोड़ा ऊपर है, बट ये क्लोज किया है, निगेटिव में ही क्लोज किया है, ठीक है। तो इसमें भी आपको क्योंकि कंटिन्यूअस आप देखो कि ये ये भी ऊपर जा रहा था, तो ऐसे 90 डिग्री तक जा नहीं सकता है, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग कहीं पे होगा, ठीक है। तो कहाँ पे क्या होगा, चलो फिफ्टीन मिनट में देख लेते हैं कि हम लोग इसमें कहाँ पे बनाएंगे ट्रेड, कहाँ पे बनाएंगे, ठीक है, कहाँ तक हमको हम लोगों को ट्रेड मिलेगा। तो फिफ्टीन मिनट में देखो कि आज क्या हुआ, एक आपको थोड़ा सा बेरिश में ओपन हुआ, जो कि आपको Nifty और bank Nifty दोनों आपको देखो कि बेरिश में ही है, जो कि बेरिश में क्लोज ही हुआ है। और थोड़ा सा इधर आया, क्यों क्यों ऊपर गया पता है, क्योंकि मार्केट का पूरा सेंटीमेंट क्या था, पॉजिटिव था, ठीक है, पिछले कई दिनों से। तो थोड़ा सा नीचे आया, फिर मार्केट को ऊपर ही जाना था, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे आप बोल सकते हो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हुआ है, ठीक है।
और एक ट्रेंड लाइन भी आपको दिख रहा होगा, ये, ये, एक, ये वाला ट्रेंड लाइन है, ठीक है। तो प्रो-, प्रॉफिट बुकिंग हुआ तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लो कि ये फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, ये यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है, यहाँ पे ओपन होता है, इसके ऊपर नहीं, या यहाँ पे ओपन होता है, नीचे ओपन होता है, forty forty seven thousand eight hundred कहीं ओपन होता है यहाँ पे, तो आपके लिए टारगेट गाइड बन जाएगा, आपको टारगेट आपके लिए बन जाएगा, यहाँ तक आप टारगेट बना सकते हो, ये टारगेट बना सकते हो, ठीक है। मतलब forty seven thousand six hundred या फाइव हंड्रेड तक के लिए टारगेट बना सकते हो, अगर, अगर इधर ओपन होता है तो, ठीक है। मान लो कि अगर थोड़ा ये यहाँ पे ओपन हो जा, होता है, थोड़ा गैप, गैप अप ओपन होता है, ठीक है, और यहाँ पे थोड़ा होल्ड करता है, यहाँ पे वेट करता है, ठीक है, तो आपके लिए टारगेट ए वाला हो जाएगा, फोर्टी एट थाउजेंड का फिर से टारगेट हो जाएगा। इससे ज़्यादा तो ज़्यादा बनाना ही नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट बहुत ज़्यादा मूव कर चुका है, तो मूव करना होगा तो थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा फिर मूव करेगा, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट मूव कर जाएगा। अगर मान लो कि बहुत बड़ा गैप, गैप डाउन यहाँ पे खुलता है, ठीक है, बहुत forty seven thousand six hundred के खुलता है, तो हो सकता है कि थोड़ा ऊपर जाएगा, उसके बाद प्राइस एक्शन बना के नीचे आएगा, तो आप एक गैप भी फिल कर सकता है, जो कि forty seven thousand two hundred तक आप देखने को आपको मिल सकता है। ये गैप जो पड़ा हुआ है ना, ये फिल कर सकता है अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो, ठीक है। अगर फ्लैट खुला, थोड़ा प्राइस एक्शन नीचे का बनाना स्टार्ट हुआ तो यहाँ तक के लिए बनेगा। अगर यहाँ मान लो कि यहीं नीचे खुला तो आपको एक गैप फिल करने के लिए आप दिख सकता है ट्रेड। तो इंटरडे के लिए मैं बता दिया कहाँ पे है, वन बड़े टाइम फ्रेम में भी दिखा दिया सेंटीमेंट क्या है। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और देखना मतलब जो लेवल मैं प्राइस एक्शन से बताया हूँ वो कैसा काम करता है या नहीं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Thank you, bye.